हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है अनुभव शर्मा और आपका मेरे YouTube channel Indian military updates में स्वागत है। इस चैनल में हम आपको इंडियन मिलिट्री और वर्ल्ड पॉलिटिक्स से जुड़ी जानकारियाँ देंगे। तो चलिए जानते हैं आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। इंडियन एयरफोर्स ने एक बहुत बड़ी और महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। इंडियन एयरफोर्स के फर्स्ट बैच के पायलट्स ने एयरबस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी स्पेन में c295 एयरक्राफ्ट पे अपनी इनिशियल ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली है। इस साल के अंत तक इस एयरक्राफ्ट की डिलीवरी इंडिया को चालू हो जाएगी। सितंबर 2021 में इंडिया ने एयरबस के साथ 56 C295M transport aircraft खरीदने की डील साइन की थी। यह डील 2.5 बिलियन डॉलर्स की थी। c295 एक वर्सेटाइल और रिलायबल टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। यह एयरक्राफ्ट लगभग 6 टन तक का पेलोड कैरी कर सकता है। इसके साथ ही यह एयरक्राफ्ट 71 ट्रूप्स या फिर 50 पैराट्रूपर भी कैरी कर सकता है। इन एयरक्राफ्ट्स के इंडियन एयरफोर्स में इंडक्शन से इंडियन एयरफोर्स की ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की फ्लीट बढ़ेगी और साथ ही मॉडर्नाइज होगी। इस एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल इंडियन एयरफोर्स अपने ट्रूप्स, इक्विपमेंट्स और सप्लाईज को ट्रांसपोर्ट करने में करेगी। इस एयरक्राफ्ट से इंडियन एयरफोर्स की स्ट्रेटेजिक एयरलिफ्ट कैपेबिलिटी और ऑपरेशनल कैपेबिलिटी भी बढ़ेगी। तो चलिए जानते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। अर्जेंटीना के डिफेंस मिनिस्टर जॉर्ज एनरिक तानिया अभी इंडिया के साथ tejas फाइटर जेट्स को प्रोक्योर करने की बातचीत कर रहे हैं, लेकिन इस डील को एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है। यह डील अभी tejas में लगे कुछ यूनाइटेड किंगडम के पार्ट्स की वजह से रुकी पड़ी है। tejas में यूनाइटेड किंगडम के 16 कंपोनेंट्स लगे हैं और इसी वजह से यह डील चैलेंजेस का सामना कर रही है। यूनाइटेड किंगडम और अर्जेंटीना की हिस्ट्री कई समय से तनावपूर्ण रही है, जिसका प्रमुख कारण एक आइलैंड है। यह विवाद 1982 से चल रहा है। तभी से यूनाइटेड किंगडम ने अर्जेंटीना को जेट्स और डिफेंस रिलेटेड पार्ट्स को बेचने पर रोक लगा रखी है। इसी रोक के कारण अर्जेंटीना tejas में यूज़ होने वाले 16 यूनाइटेड किंगडम पार्ट्स को अपने एयरक्राफ्ट में नहीं लेना चाहता है और ना ही इन्हें इस्तेमाल करना चाहता है। इंडिया इन पार्ट्स को यूनाइटेड किंगडम से एक्सपोर्ट करता है। यह कंपोनेंट्स हैं ejection seats, in flight refuelling probes, quartz nose cone और डनलोप टायर्स। ये सभी फिलहाल इंडिया में डेवलप नहीं किए जा सके हैं। HAL किसी और देश से भी इन्हें नहीं लेगा क्योंकि अर्जेंटीना के फाइटर जेट्स के ऑर्डर बहुत कम है। अर्जेंटीना केवल 15 जेट्स खरीदना चाहता है। इस डील के होने की संभावना बहुत कम है। तो चलिए जानते हैं आज की अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। अर्जेंटीना की एक पब्लिकेशन प्यूकोरा कम्युनिकेशन की लेटेस्ट रिपोर्ट में बताया गया है कि अर्जेंटीना के डिफेंस मिनिस्टर की इंडिया की यात्रा के दौरान उन्होंने 20 HAL light combat helicopter LCH Prachand खरीदने के लिए letter of intent LOI sign किया है। इन हेलीकॉप्टर्स को अर्जेंटीना की तीनों आर्म्ड फोर्सेस की ब्रांच में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। लेटर ऑफ इंटेंट का मतलब होता है कि कोई देश उस हेलीकॉप्टर या कंपोनेंट को खरीदना चाहता है, लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि 100% वह देश इस हेलीकॉप्टर को परचेज करेगा ही। तो चलिए जानते हैं आज की अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में। Indian Navy ने एक इंडियन कंपनी और स्टार्टअप के साथ स्प्रिंट फायर फाइटिंग बोट के परचेज के लिए एग्रीमेंट साइन किया था। अब इस स्प्रिंट फायर फाइटिंग बोट के ट्रायल्स Indian Navy द्वारा indigenous aircraft carrier INS Vikrant पर कंडक्ट किए जा रहे हैं। इस एडवांस बोट को state of the art technology से इक्विप्ड किया गया है। यह बोट किसी भी आग के सोर्स का पता लगा सकता है और साथ ही समय रहते उसे बुझा भी सकता है। यह बोट आग को बुझाने के लिए वाटर या फोम के स्प्रे या जेट का इस्तेमाल करता है। तो चलिए जानते हैं अगली बड़ी न्यूज़ के बारे में। डिफेंस फोर्सेस के द्वारा मिलकर एक साइंटिफिक स्टडी कंडक्ट की गई है और इस स्टडी में यह अनुमान लगाया गया है कि इंडिया को पाकिस्तान और चाइना पर नज़र रखने के लिए 97 medium altitude long endurance drones की ज़रूरत पड़ेगी। इसी drone को अब इंडिया की ट्राई सर्विस लगभग दस हज़ार करोड़ रुपए में खरीदेगी। यह drone लगभग 30 घंटे तक हवा में रह सकते हैं। इस drone का इस्तेमाल इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और रिकॉनिसेंस मिशंस में किया जाएगा। यह drone make in India initiative के तहत लिए जाएंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। जय हिंद, भारत माता की जय।
Watching me, watching me, watching me.